variables, two types की variables है, class level variables and method level variables, class level variable में static variable and non-static variable, class का scope क्या है, class का scope is cool is cool means class और demo कुछ भी ले लिए, name demo ये, curly press starting points से लेकर ending point तब, ये क्या कहलाता है, class का scope, class का scope है, वो क्या है, ये curly press जहां से start हो रही है, और यहां end हो रहाता है, इसका क्या कहलाता है, ये scope कहलाता है, इसके अंदर, जो class level, चाहे वो method हो, या फिर block हो, या फिर constructor, या variables, कोई से भी आप इसके अंदर access कर सकते हैं, कहीं से भी, कहीं से भी, जैसे कि आपने क्या बेना है, variable, कौन सा, class level variable, कोई सा variable, जैसे कि कौन से variable होंगे, class level, इस्टेटिक वेरियेबल, इसको कहीं से भी अक्सेस करना है, मतलब कि एक method बनाया, जैसे, void, void f1, ये एक functional method है, इस method में, variable को आप access कर सकते हैं, तो, variable name क्या है आपका, वोई से भी variable, जैसे कि, for example, एक variable, static variable, variable name मैं लिखता हूँ, अडिया आपका, जैसे, इस एक रियाबल होगा, जैसे, इस एक रियाल आपका, इस एक रिया बनाया, बालास दो, बालास बाला, जादा, ये non-static variable लिए यहां keyword डिखने की दिखने के जिएवा कर नहीं है Automatic non-static variable कह पहला था है इस्टेटिक वेरिएबल मेंशं करना पड़ता है स्टेटिक जपिएप्योट्स और नी टाइप डिन वेरिएबल यह क्या है अब इस में यह क्लास लेवल वेरिएबल है तो यह कहां एक्सेश कर सकते हैं किसरो अगर करलेक अगर मैंथेथे ना इस variable name को, variable name क्या है, id, id को access कर सकते है, miss इसके अंदर को value assign कर सकते है, नहीं, ठीक है, क्यों, क्यों, यह id variable, जो इसका scope है, इसका range है, वो कहां तक है, यहां से जो start हो रहा है, यहां end हो रहा है, इसके बाहर इसको आप access नहीं कर सकते हैं, कैसे access करेंगे, इसका second approach है, बतावेंगे, ठीक है, तो बस by default क्या है, आप इसको access कर सकते हैं, कैसे, class के अंदर, तो class के अंदर, क्या चीज़े आप बना सकते हैं, class के अंदर, क्या क्या चीज़े mention कर सकते हैं, रख सकते हैं, क्या क्या रख सकते हैं, class के अंदर, फिर्स्ट वेरियेबल यहां पर जैसे की मैंने माल लिया प्रिंट करना है स्वाइश्टम.out.printlm , लेकिन, इस्टेटिक और नॉन्स्टेटिक मेथड इन दोनों कि सिनारी आपको समझना पड़ेगा की कैसे नॉनस्टेटिक मेथड में स्टेटिक मेरियेबल को एकसेस करें क्या पॉसिबल है यस या नो कर सकते हैं बोलो नॉन स्टेटिक मेथड में स्टेटिक वेरियेबल एक्सेस कर सकते हैं करके देखलो में में अधर्ड में में अधर्ड लेते हैं चलो पबलिक टिक वोईड में स्ट्रिंग एरे आद्स और पॉल किया एक पॉन में अधर्ड को ठीक है सेव जाओ पर स्टेक जीजे डेटा टैप्स और डेटा टैप्स के बार एक वेरियेबल नम को पुड़ ले लेते हैं वेरियेबल फाइल का नेम डेमो डेमो डाट जावा एक्स किट करते हैं प्रोग्राम को हाँ cmd open कर लो cm फाइल कर नेम java c डाट जावा कोई प्रोब्लम जावा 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 जाव सब्सक्राइब करने के लिए अबजेक्ट होना चाहिए अबजेक्ट में सब्सक्राइब इस मैथड को बनाय किसके लिए कि जब आपजेक्ट रन टाइम पर क्रियेट होगा वही इस मैथड को एक्सेस करना है अब बताओ पैसेंट जब तक एड नहीं होगा तब तक कौन सा ना उसको गुरूम अलोट किया गया ट्रीट्मेंट के लिए इसकी कितनी बिल जनरेट होई है आप कैसे चक्कर होगा तो फर्स्ट प्रियर्टी क्या है अब्जेक्ट होना चाहिए सब्सक्राइब तब फर्स्ट बना के देंगी अगर आप इसका अगर आप पेसेंट का नेम बताओ जब तक आप पेसेंट का नेम नहीं दो गयों तो यह कैसे वर्क करेंगा तो समझो इस चीज़ को खुद से सारी चीज़ों को आपको एनलाइज करना है रटना नहीं है और की आपने स्टेटिक मेथड रख लिया और प्रोग्राम बनाने लगे हां इस चीज़ों को एनलाइज करो फिल करो यह चीज़े कब हमें इसको यूज करना है तो समझ मैं यह नॉन स्टेटिक मेथड है तो नॉन स्टेटिक मेथड के लिए हमें रिक्वार्मेंट क्या है आपजेक्ट तो रन टाइम पर जब आपजेक्ट क्रियेट किया जाएगा त तो अबजक्त कैसे create होंगा runtime के new keywords से demo नाम से demo यह है object लेकिन यह object कौन है यह object किसके लिए memory allocate की गई है इसको उस patient कौन से patient होगा patient 1,2,3,4 multiple patient हो सकते हैं तो हमने पेसेंट वन लिया या पर दी वन डेंब दीवन जो है एक पेसेंट है एक पेसेंट की क्या बताओ बिल बताओ पेसेंट की बिल कैसे निकलेगी यार उसके रेफरेंस के थुरूप टीवन की आपवजेंट की की बने चाहिए उसी का बिल निकाल तो कि अक्सिबूब और चेक्सेंट करेंगे से मेथल और अधर को अबजिक्त के रेफरेंस के तूरू कैसे बीकूरा डाइग्राम बतारा हूं आपको अभी ्जारी से जाधा क सब्सक्राइब गईए निएन्र क्या है में खार दर्ली फीट होक्यां थिदर कीуки और इस अधर Bye अगर दूसरा अपढ्यक्त होगा तो जुआ न दूसरा present होगा उसका भी बिल अगर आपको generate करना होगा तो तो यह क्या करेगा डीटू लेकिन किसका बिल जनरेट करेगा हमेशा ऑबजेक्ट का तो ऑबजेक्ट जब भी आएंगे उसके रेफरेंस के तुरू इसका बिल जनरेट होगा तो बताओ पैसेंट वन का जो बिल होगा क्या वह पैसेंट टू का बिल सेम होगा तो अब जनरेट वन का बिल पैसेंट टू का बिल जनरेट तो यह तो इसका मतलब कि यह अब्जेक्ट अलग करेंगे और इसका सभी का कितने मेडिशिन इसको लगी क्या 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 कॉंस कितने टेस्ट हुए है तो सारी इंफॉर्मेशन हम कहां लोड करते हैं एक अलक से लिए तो यह उसके लिए हम क्या का उस ब स्टेक्ट बेरियेबल बनाएंगे या फिर नॉनिक है नॉनम में तब ले हैं स Tenemos Pirate Static Variable क्या होगा जो sweater कर जो चार्ज है या होस्पिटल की चार्ज जिसे की होस्पिटल का जो भी चार्ज है वो Labor सारे यूजर्ज के लिए जितने भी यूजर्ज होंगे जितने भी पैसेंट होंगे उनái लिए सभी के लिए जो चार्ज इस common charge है वो क्या होंगे static होंगे लेकिन जो पेसेंट के according जो treatment हो रहा उसका जो चार्ज होगा वो क्या होगा उनिक हो तो जो जो चीज़े यूनिक है जो user specific है वो non static होगा और जो आपका common for all objects all object के लिए जो common है वो static variable ठीक है अब देखो इसका scope class यहां पास method को access कि यह जला compile करके रण करके देखते एक जो method का problem है resolve हुआ यह नहीं Java compile yes method का problem solve method का problem solve ना है कोई error no error नई कोई error नहीं लेकिन program में कोई error दिख रहा है कि आपको program में कोई error दिख रहा है कि आपको है वाइड एफ वन मेतड इस्टेटिक मेतड़ नॉनस्टेटिक आइड वेरियेबल इसके आइडि सेटिक सकते हैं सर कर सकते हैं क्योंकि ये इसको नहीं पर जिसको लोडिंग टाइम पर ही इसको मैमोरी दी जाती है और वेल्यू को इनिसलाइस किया जाता है तो क्लास लोड़िंग कब हुई थी जब डेमो क्लास को हमने लोड किया था जे बे इसको एक्जेक्ट कराने के लिए उस टाइम पर ही आईटी को क्या मिल गए थी वेल्यू मिल गए ठीक है इसलिए कोई प्रॉल्लम नहीं अब इसको अब हमने किया की सिंपली प्रोग्राम को एक्जेक्ट कर दिया ठीक है प्रोग्राम को एक्जेक्ट करते हैं जावा डेमो Unsupported class verification error. Ok. Recompile Democlass dla Recom instructors Remove CMD Java C Demo Bot java So file और इस पाइब अब आए यह अब यह अब अजय को पाफ का प्रॉब्लम है कि मैंने पाफ में चेंज किया रहते हैं जो को पाफ चेंज करते हैं कि अब गो प्रोग्राम फाइल्स एडिके एक ही एडिके भी रखता हूं तो मैं क्या है प्रोप्राम प्रोप्राम मैं से एक्षबिए एक बाला भाला आ पन्मा कि एका शाओ हौं एकिता हूं तो 17 अग किया है JDK 17 ठीक बाद 17 अग में यूसकाना है ठीक यहां से अनस्टाल करें रगता है एक नटा ए टिए टेखना एट टेक्नाई एडिकरओ बार्टार है भा कर दया है समति हमें टे क्ता वारम मेनर से लुप हमार छो आ ड्गल के का ग बारस फ्टा कि अधा मेनर स्टक्पर आ वार्ट के अर में गदारी है झाल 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 झा तो रिकंपैल करते हैं, CMD javacdemo.jav javademo Output Demo 101, 101, 101, 101,雖avar. यहाल पर दो अबजेक्ट हैने दो अबजेक्ट को दोनों ओबजेक्ट कर डीटेयल एक आप एक्वूंधक को वनक्स मों क्या है। तो मैफ़ड नल्ला क्या है वन ताइम कॉल किया तो यह तो इसके पास कंठ रूट विसके को अध्म कि इसको तरह बैलेंस एक करने के लिए यहां तक क्लियर है यार है यह फर आज जिसको प्लेट ना हो इसे बोल सकता है यार ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ सुन रहा हैं देखने साभी को क्लियर होना चीजिए नहीं होगा बताना मुझे हाँ जो लोग आप नियु जाइन किये हैं वह एक क्या काम करेंगे तीन चार लेक्चर जो है यूटूब पर पड़े हैं इसको अच्छे से एक बार देख लेंगे रिवाइस कर लेंगे सारह कौन से उनको काफी क्लारिटी आ जाएगी समझ में ठीक है इस्टेटिक वॉइड एक में बना इस्टेटिक वॉइड एफ टू इस में मैंने डिस्प्ले कराया इस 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 आउट प्रिंट अलन और प्रिंट अलन और बैली अभी बता है इसमें कोई प्रॉब्लम इसको मैंने कॉल किया किसको क्या ना है एक अब्जेक्ट ने कॉल किया बैलेंस दीवन डॉक टू इस ने कॉल किया अपना अपना बैलेंस तो मामला अभी तो बाइट एट किया है कि इसके बाद मैं जेंज कर दोंगो दोनों का वैलेंस अभी बता जाहां बता कोई प्रॉब्लम अधिट समय जो कि अब पूट आना चाहिए है तो कि मुझें कॉंजया कॉंसेप्स समझें बताओ अनलाइज कर ऐसा चीए बताओ कि आप सब्सक्राइब देख रहे हैं सेर बता नहीं आप मैं बताओंगे ठीक अभी बताओंगे पूरा क्लार्टी आए जाएगी बटा भी एक बार ट्राइ करो आप लोग खुछ से बताओ का ना मैं सीमा मुखान चले गार मोहीत और दिख्षेत वह तो कब का चले गया है अच्छा कब का चले गया है अच्चा शो देंग वह बोड़ो सॉन Folkt कि ऐसमें सरु स्ट्रेटिक लिया है सर वो मैंत बनाया सर यह सम्दमिट जोस्ट फैस math सेकंड मैं隻 इस a cow तो नॉनस टेक है तो प्रोब्लम कहा है इस टाटिक मेथड़ बनाने में प्रोब्लम है या इस वेरीयबल कैसे स्थाटिक स्थाटिक वाइड सुझे आगे अरे इस्टेटिक मेंठीड है ना यह नॉन इस्टेटिक मेंठीड है मिसस में स्टेटिक कीवर्ड नहीं इसमें यह एक्त प्रोब्लों क्या है यह फिर बैलेंस में ने ने सरफ पूर में सर चेट का प्रोब्लम इविटेस बताव इविटेस अर्विटेस अर्वी टेक्राम सथ पाव रचेसे इव देखो ताइम पने पास का में चीके यह है नॉन स्टेटिक मेथड और एक मेथड और बना रहे हैं कि इस्टेटिक मेथड है ना इस्टेटिक वॉइड एक टू मेथड इसमें हमने डिस्प्ले किये इंट बालस स्टेटिक वेलिव देनी पडेगी ना सर्ष्ट्वलें सर्वाली जर्वालें सर्वाली ना इंटिक विडेगी ना सर्वाला इसमें सबसे पहले QBMP कैसे इन चीज़ों को अरेंज करता है कैसे एनलाइज करता है फस्ट प्रियर्टी क्लास लोडिंग QBMP में क्लास लोड होना शेकन प्रियर्टी स्टेट डियर्डश को मेमोरी अलोकेट करना जब भी आप प्रोग्राम को देखेंगे तो सबसे पहले आप एनलाईस क्या करना है कि इस्टेटिक वेरियेबल्स को मैमोरी मिल चुकी है है ठीक है क्या ना हम इसका वेरियेबल की आइड़ी कि वेल्ली के इसके इंदे स्टोड है वन नॉट नॉट कि वेर मेमोरी मिली यह स्ट्रेयल अटोगी मों रहे हैं यह सब्सक्राइब नहीं मिली है हमाल प्रोग्राम के अकॉर्डिंग आप समझेगा तो आपका बोलोगी कि यह सब्सक्राइब यहां तो मिल गई है में वोरी लेकिन अब लेकिन जेविम सबसे पहर इस्टेटिक वेरियेबल्स को सर्च करता है इस्टेटिक मैथड को लोड करता है इस्टेटिक मैथड को है में मैथड तो इसके बाद में मैथड लो लोगए इसमें क्या है कितने मैथड से आर मैं तो यह हाँ आप सबज़ना मेन मैथटर्ड भी एक स्टेटिक मैथड तो सबसेब इसके बाद जो सेकेंड जो हमारा प्रियर्टी है जे विम का वो क्या है मेन मैथड लोड करना ना मेन मैथड मेन मैथड स्टेटिक है इसलिए लोड होगा जेविम टृब Chief है में मेथड लोड है कि इस्टेटिक वेरियेबल मे मेर्य मैं अलोट यह न 님이 मेहां क्या करता है इस ने एक सेट आप्जेक्ट क्रिएंट किसका अबज़क्ट एक object create होगा किसका यहां आपने object create किये है किदर है आप में में अधर वाला कौंपी और मैं इसको center में रख लाता हूं सेट यह थीए में अंगा कि आप पीक, में मैंन मेंटड कि में मेरी वाला है तो ना में मारी वाला स्टेंटर मपर्टा हूं स्टेट और मियूड कि मतब्स करें आपने object लोड आपजिक्ट क्या है new demo यह इसने किसको को कॉल किया d1.f1 है ना d1.f1 कॉल किया तो f1 मेथड क्या है इस्टेटिक है या नॉन इस्टेटिक नॉन इस्टेटिक है यह इसने d1 object क्रियेट हुआ इसके reference से इस method को कॉल किया यह method यह method क्या statement execute करने तो जब इस्टेटिमेंट execute किया गया है ठीक है यह statement execute करेंगे तो आई डी एक variable है आई डी एक क्या है वेरियेबल यह variable को memory मिली कि यह जाएगी कि प्रिंट करेंगा टेन वन नाट वन यह डिस्प्ले करते हैं यह नहीं कि यह से नो अब्जेक्ट है ना अब्जेक्ट है ना अब्जेक्ट है तो करते हैं इसको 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 मेमोरी मिलेंगी तो क्या वेल्लों करेंगे ठीक है यह बस एक कॉंसेप्ट है देखो आपको प्रेक्टिकल ही बता रहा हूं फस्ट इसको कंपाइल करो कंपाइल एक्जेक्ट करते हैं प्रोग्राम को यहां देखो क्या रहा है कि नौन इस्टेटिक वेरियेबल बैलेंस के नोट बेरेंट प्रों इस्टेटिक कॉंस्टेंट कैसे, इस बैलेंस जो है बैलेंस बैलेंस वेरियेबल अमेशा याद रखना हमेशा के लिए बता रहा हूं एक बार के लिए नहीं हमेशा सेम कॉंसेट अपलाई होगा अमेशा यह जो है अब चाहे इसके reference से call करें या फिर class name से call करें static method जब load होता है ठीक है static method कब load होता है class loading time पर ही load किये जा चुके है जब यह load होगा और आप access करने को try करेंगे method f2 method तो आपने try किया method f2 यह क्या है पहले से load हो चुका है balance जैसे ही आप इसने try किया आप आपको इसको create करना है बाद में आप इसको क्या है यह object create होगा बाद में लेकिन यह load होगा पहले memory में पहले लोड होगा तो जब यह पहले लोड होगा तो जब आपजेक्ट से इसका correlation ही नहीं है तो यह जब पहले लोड होगा तो फस्ट तुरन जाकर चेक करेगा कि यह variable किदर है इसको memory कहा है memory में इस variable ही नहीं है यह variable memory में अवेलेबल नहीं है तो क्या करोगे है हमें requirement है तो क्या करोगे रिमूफ कर दोगे क्या है इसका situation प्राब्लम क्या इसका solution क्या है और नौन स्टेटिक वेरियेबल हम कैसे एक्सेस करते हैं सर अब्जेक्ट बना के हाँ तो इसके अंदर एक अब्जेक्ट बना लो जैसे ही memory में लोड होगा यह स्टेटिक मैथड उस टाइम पर पहले आउब्जेक्ट क्रियट हो कर सकते हैं कि नहीं अब्जेक्ट क्रियेट हो और अब्जेक्ट जैसे ही क्रियेट हो तुरंत हम क्या कर सकते हैं वेरियेबल को एक्सेस कर सकते हैं क्या स्टेटिक वेरियेबल को डारेक्ट एक्सेस कर सकते हैं सरी नॉन स्टेटिक वेरियेबल को नहीं किसके के और हैं तो लुक्क कि यहां पास क्या चाहिए एंच है यहां पस मैंने दी फरी बेरियबल और इसको डी 3.6 अब बता इए पाई और ढी 3.6 राइक इसको memory मिल है नहीं सब्सक्राइब मिल गए देन यह त csak ऑब memory मिलसे नभी बीF जाल tekrar गई है तो जैसे ही सको memory मिलेगी तब यह क्या है static variable static method के अंदर non static variable अगर access करना है तो इसके अंदर object का reference होना mandate हुई है बिना object के आप access नहीं कर सकते क्यों कि इसको memory नहीं मिलती है तो जैसे ही object होगा तो first static method आप call करेंगे तो यह object create करेगा internally और memory property provide करेगा इसके लिए यहाँ पास क्या memory मिलेगे चल्री यहां नहीं मिलती है यह मिलती है object के अंदर और यह object के अंदर क्योंकि non static object के अंदर होगा तो इसको memory मिलेगी इसके अंदर क्या होगा यह balance नाम का जब सब्सक्राइब यहां पर देटां मेमोरी मिल चुकी है यहां से फेच करेगा रिकॉड आपको डिस्पले करा देगा कि आधा इस वह को है सोगी स्टेटिक का कॉंसरट क्या है स्टेटिक पहले लोड होता है और object बाद में create होता है जब यह object create होगा तब मिलेगी इससे पहले यह कि है कि जैसे ही लोड हो तुरांत object create object create हो तो तुरांत इसको memory मिलेगी हम access कर सकते हैं यह static के एक static जब method आप call कर रहे हैं उस टाइम पर इस्टेटिक मेथड इस्टेटिक ब्लॉक काई यू से कैसे कैसे बनाते सारी चीज़े प्रोग्राम अभी हम फ्लो देख रहे हैं सारी चीज़ों का कि फ्लो अब थोड़ा समझ समझ लिए फ्लो कैसे वर्क करता है ना अब देखों यहां पास यहां पास मैं अगर ऑब्जेक्ट बना दूँ अब डेमो डे थरी इक्वल टू न्यू न्यू डाइव डेमो यहां रेफ्रेंस अब बताओ क्या प्रोब्लम आने चाहिए कोई प्रॉब्लम नए अब डिस्प्ले करा दे प्रोग्राम जावा अब यह मिला याप मेमोरी इनको मेमोरी मिला स्टेटिक में स्टेटिक में स्टेटिक में अब यहां एक कॉंसेप्ट और है आप में स्टेटिक में स्टेटिक में स्टेटिक वैर्येबल कोण डाइक स्टेटorte उक्सक्राइब है 1 कि लग्त सकते हैं लिए यहां अदिख सिस्ट कर सकते हैं मैं है है एट चल skipping सब्सक्राइब आएगी हमें न उंश्टेटिक विरीबल के सब्सक्राइब एक्सेस करना है थ 그러너 हमारा object होना चाहिए ठीक अब non-static method में static method on direct access कर सकते हैं कि क्यों क्योंकि पहले से सको memory मिल चुकी है तो क्या static method में non-static variable access कर सकते हैं यास non-static variable भी हो direct access कर सकते हैं without और दिया है बट यह हम क्या है डारेक्टली इसको एक्सेस कर सकते हैं क्योंकि यह नॉन स्टेटिक मैथट तभी कॉल किया जाएंगे जब आप चेक का रेफरेंस होगा तभी है यहां पास हम डारेक्ट बैलेंस कॉल कर सकते हैं वहां आप यहां जो है स्टेटिक और सस्टेटिक मेघट कॉल करने का जो तरीका है इसटेटिक मैथट जो आंगम प्रस्टेटिक मेड़ों यह सबनान स्टैटिक मेथड हमेशा ऑबज्एक करेंस को of टेम मेथट हमेशा हम करते हैं कि सके मेंだから क्वास्फ़ क्लास लोडिंग टाइम पर ही इसको क्या है मेमोरी प्रवाइड की जाती है तो जैसे हैं क्लास लोड करेंगे तो इसको मेमोरी मिलेगी ठीक है तो डेमो.f2 और डेमो.f2 यह स्टेटिक मेथड है इन दोनों को क्लास लोडिंग टाइम पर मेमोरी प्रवाइड की जाएगी और यह नॉन स्टेटिक मेथड है इसके लिए अब्जेक्ट की रिकॉर्मेंट है इस पैसेंट जब आएगा तब ही होगा ठीक है और यहां पास पाइशन कर दे रहा हूं है इस पाइशन मितलब इस प्ले होगा था इस तो न दो आए इस तो आए इस तो आए इस तो आए इस तो आए जाए पाइल इस तो आए जब देखो यहां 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 ने कॉल किया था किसके थरों पर्स्ट जो स्टेटमेंट प्रिंट हुआ है कैसे प्रिंट हो आई यह फस्ट इस्टेटमेंट यहां प्रोग्राम में सबसे पहले लाइन एक्सक्यूट हुई कौन सी पहले मैमोरी मिला है स्टेटिक वेरियेबल को एक्सक्यूड के पास प्रिंट करेंगा इसकी नॉनिटिक वेरियेबल में 101 101 print हुआ yes देन इसके बाद second display करो balance balance को memory yes balance को memory मिली balance में क्या है balance 10100 100 display ठीक है देन इसके बाद the f1 method call यहां से program terminate second line यहां सस finance वापस गन्ट्रोल back वापस से स्टेटिकλι कर लूडर करेंगागा संट क्ञेस्ट कहा विर्वक्तू का राम एक से सेटिकट मेंट्रोल वैरीपल होगा उसमें क्या है एकौंसा नौन स्टेटिक वेरियबल है उसको मैमोरी 3.balance variable, balance क्या print किया, balance, access करो balance को क्या print करेंगा, 100, ठीक है, next, system.out.println, id, यह static variable है, direct मिल जाएगा, इसको, method area में, class loading time पे ही, memory screen को provide की गएगा, यहाँ पर C मिलेगा, यहाँ लाइन समझ में आगे, यहाँ से control back, तो same, second object के लिए, second object, create, then f1 method, call, f1 method, control f1 के पास, फिर id print हुआ, balance print हुआ, फिर इसके बाद वापस, फिर demo, दूसरा method को call किया, static method को f2, then object create हुआ, फिर वापस से memory मिली, इस balance को load किया data, इसके बाद इसने print किया, 100, then वापस back, और id को display कर दी, है समझ में? सर, एक डाउट था सर, हाँ, पुछो, सर, जो non-static में से जो balance print कराया है सर, इसको object बनाने के बाद ही direct use कर सकते हैं, balance, non-static method में यह जो balance बनाया है, इसके बाद है, इसके लिए हम direct हैं, क्योंकि यह non-static method हम बिना object के reference access कर यह नहीं सकते, इसका मतलब कि जो object है, patient one है, तो patient one जो है, इसके id generate हो चुकी है, reference मिल चुका है, उसी reference के दुर हम variable के access करें, लेकिन यह static जो है, यह कौन सा patient के लिए call कर रहे है, कौन सा है, इसका नहीं मालूब, क्योंकि यह सभी के लिए eligible है, तो सभी के लिए eligible है, तो बताओ कि मझे balance जो दिखाना है, वो कौन सा दिखाना है, किसका उनसे patient के लिए दिखाना है, तो आप बोलोगे patient three के लिए, patient three का balance display करो, समझ गया है, हाँ sir, हाँ, इसमें static data है, प्लस object की particular object की information, तो particular object की information तब ही आप बताओगे, जब उसकी object की reference होगा, हाँ, हाँ, आज time जादा होगे है, कल मैं आपको पूरा इसका flow बताओगा, पूरा एक-एक memory diagram बनाओगा इसका, ठीक है, कैसे कैसे चीजों का access की जा रही है, कैसे हम इसको fetch कर रहे है, records हाँ, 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 बताओ, कोई डाउट, समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है, कोई समझ में आ रहा है, थोड़ा सभी एक-डामपल कर रहा है, अभी अभी तो पताओगे, अभी तो सिर्फ method बता रहा है, स्टेटिक, non-static method क्या है, इसको समझो, कौन सा लोड़ो, फिर पूरा complete यार अभी तो जर्नी सुरू हुई है, इस्टेटिक वेरियेबल, इस्टेटिक ब्लॉक, इस्टेटिक मेथर्ड, इसके बाद नौन इस्टेटिक वेरियेबल, नौन इस्टेटिक ब्लॉक, कंस्ट्रक्टर, कैसे execute करते हैं, कंस्ट्रक्टर बनाते हैं, कैसे कौन से पहला लोड़ोगा, इसके बाद कौन से बाद कि आप पूरा प्रोग्राम का देखते ही आप कुरम मेमोरि डैग्राम बना लेंगे अपने कहीं भी तो पूरेंड शाथं करने तो है थीक है कि प्रोग्राम रटानों नहीं आप दो महीने में आपको different समझ में आ जाएगा कि अगर आप कहीं और से भी पढ़े होंगे तो भी different समझ में आ जाएगा और first time पढ़ने तो भी आपको समझ में आएगा कि हाँ वाके में developer हम हो गये हैं कि कि आपके अंदर वो skill develop हो गी आप वो चीजों को काम करना आने आपका idea मिल अधिक है तो यह चीज़े आप लोगों को नहीं है कि आप लोगों जैसे जैसे time बढ़ेगा आपके अंदर confidence level increase होता जाएगा अश्चांस तब जोब लेपाएंगे आपके इतना हाई हो जाएगा आप खुद बोलोगों कि सार वाके में आपने ट्रेंड किया है जावा डेवलपर ऐसे से जब डेवलपर्स को मतलब बना माई वरकिंग है जो नॉन वरकिंग सभी को ट्रेंड किया आप वह ऐसा काम करते हैं कि उनको कभी भी प्रॉब्लम नह कोड लिखने का तरीका उनको मालूम है कि कोड लिखा कैसे जाता है एक सीनियर डवलपर लिखने का तरीका एक फ्रेशर का लिखने का तरीका दोनों में काफी डिफरेंस होता है लेकि जो मेरे जो टुडेंट है वो कोड ऐसे लिखते हैं जैसे कि कोई सीनियर डवलपर ने काफी memory को ध्यान में रखते हुए चीजों को बनाया जाता है कि कैसे चीजों को रखना है का आपका application दूजली कौपल होना चाहिए दूजली का पल मिस जैसे की एक मोबाइल है जुझ करते हैं मोबाइल में आज अगर सिम डाल जाती है तो बताओ मार्केट में आपका मोबाल जो है प्रोडक्ट का जो कंपनी है मोबाइल कंपनी है वह मार्केट में पॉपुलर होती है फेल्ड हो जाती है कि अगर वो उस टाइम पर आइडिया का अगर वो फिक्ष करवाया होता मोबाल आइडिया की सिर्फ आइडिया का ही सिम नेटवर्क पकड़ेगा तो बताओ जहां पास जीयों का नेटवर्क है वहां कैश करेंगा हमारे कमपनी ने मोबाल कंपनी दुए अपना प्रोटक्त एडिया कि मार्केट में पैसे कमाने के लिए इसने लूज कपल कर दिया मोबाल तो गए अभी रहेगी आपकी पक्रिट मेंट जब सब्सक्राइब करेंगे कि फ्यूचर में किसी के लॉजिक हमारी होनी चाहिए जिसको चाहिए वह connect कर सके हमारे प्रोग्राम से तब तो हमारा प्रोग्राम जो हम application बनाये हैं वह market में popular होगा या फिर जो business जिसकी requirement है वह हमारे application को purchase करेंगे पैसे देगे अब लोगो क्या है registration नहीं करवा रहा है और कितना तारीक करोगे एक तारीक को सब्सक्राइब करने वाले हैं सब्सक्राइब करने प्रोसेस और मुझे भी निकलना है विश्वास तुम्हारा का है अदो आरे जा रहे हैं जा रहे हैं और प्राइड़े संड़े वह है चैसाथ साथ तारीक को निकलना साथ या तारीक को कर लेंगे अब ही तो आफ-लाइन नहीं चलोगा क्योंकि आफ-लाइन में भी मुझे सेट अप करने के पर्सनल रूम रूंगा फिर रूम लेने के बाद पर देखना पड़ेगा वहाँ जाके पाकि आप लोग आव कोई दिक्कत नहीं है मेरा रूम रहेगा कोई डाउट हो तो अवा सकते हो तो जैक है यह फिर मिलने ही आएगे तीक है फिर फिर दो नहीं तो अगज़े शाव एचनलोगा क्योंकि थी कोई नइट निट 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 निट